फाइनली गाइस ओप्पो की तरफ से ऑफिशियल ColorOS 15 का जो अपडेट है वो अनाउंस हो चुका है और ये वाला जो अपडेट है वो आपको इंडिया में काफ़ी जल्दी मिलेगा। इसका टीजर है ना वो भी यहाँ पर आ चुका है और ये सभी जो इन्फॉर्मेशन है वो मैंने आपके साथ में पहले ही शेयर कर दी थी अपने ओप्पो के टेलीग्राम चैनल के अंदर, तो इसको भी आप लोग यहाँ पर ज्वाइन कर सकते हो। इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ ColorOS 15 के सभी फीचर्स के बारे में, सो आप लोग वीडियो को एंड तक वॉच करते रहिए। वीडियो आपको ये पसंद आती है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लेना, ताकि फ्यूचर में जैसे ये अपडेट है वो इंडिया में आएगा तो आपको वीडियो हमारे चैनल पे देखने को मिल जाएगी। और वैसे मैं आपको रिलीज डेट है वो आगे यहाँ पर बताने ही वाला हूँ। तो सबसे पहले आप लोग इसका टीजर है वो यहाँ पर देख सकते हो, जिसके अंदर आपको 15 का लोगो है वो यहाँ पर मिलता है, जो कि ColorOS 15 का ऑफिशियल लोगो है वो आप लोग इसको कह सकते हो। सभी जगह आपको यही वाला लोगो है वो यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो क्या है, ओप्पो की तरफ से चाइना के अंदर एक इवेंट है वो यहाँ पर ऑर्गेनाइज किया गया था ColorOS 15 update के ऊपर, जिसके अंदर आप लोग गाइस देख सकते हो काफी सारे फीचर है ना वो इन भाई साहब ने यहाँ पर एक्सप्लेन किए हैं और कंट्रोल सेंटर वगैरह के जितने भी जो लीक्स है ना वो यहाँ पर कंफर्म हो चुके हैं। और मैं आपको डिवाइसेज है वो भी आगे बताऊंगा कि कौन से स्मार्टफोन के लिए अपडेट आपको पहले मिलेगा। तो वीडियो को पॉज करके आप लोग कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है वो रीड कर सकते हो, लेकिन ये मैथमेटिकल कैलकुलेशन है, हमारे काम की नहीं है। डायरेक्ट हम लोग फीचर्स के बारे में यहाँ पर बात करते हैं। तो जो फर्स्ट फीचर आपको इस अपडेट के अंदर मिलेगा वो होगा गाइस एनिमेशन। तो ऐप ओपनिंग क्लोजिंग एनिमेशन की जो एनिमेशन है ना वो आपको यहाँ पर कुछ इस प्रकार से देखने को मिलेगी, जो कि भाई दिखने में काफी स्मूथ लग रही है। और आप लोगों का अगर एक बजट स्मार्टफोन है, मिड रेंज स्मार्टफोन है, तो वहां पर आपको एक काफी बड़ा इंप्रूवमेंट है वो यहाँ पर ColorOS 15 update के अंदर मिलेगा। अब जो सेकंड फीचर है वो है ब्राइटनेस स्लाइडर, जो कि कह सकते हो वॉल्यूम स्लाइडर। तो वॉल्यूम स्लाइडर के अंदर आपको एक काफी बड़ा चेंज है ना वो यहाँ पर मिलेगा कि इसकी एनिमेशन है ना वहां पर काफी अच्छी इंप्रूव की गई है ओप्पो की तरफ से। और जो थर्ड बड़ा मेन फीचर है वो आपको मिलेगा डायनेमिक आइलैंड के अंदर। तो इसको हम लोग कहेंगे फ्लूइड डायनेमिक आइलैंड, जो कि ओप्पो का नेम है। तो इसके अंदर आपने देखा होगा जो एप्पल के स्मार्टफोन है ना उनके अंदर आपको कैमरा का मॉड्यूल है उसके अप्रोक्स एक लाइन सी देखने को मिलती है। तो उसके अंदर हम लोग काफी सारे ऑपरेशन है, एक्शन है वो परफॉर्म कर सकते हैं। तो वैसा ही आप लोगों को फीचर है ना वो यहाँ पर ColorOS 15 update के अंदर मिलेगा। तो ये है फ्लूइड क्लाउड, जिसकी एनिमेशन है वो आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हो और सभी ओप्पो स्मार्टफोन के अंदर ये वाला फीचर है वो आपको देखने को मिल जाएगा। और जो फोर्थ, फोर्थ और लास्ट फीचर है वो गाइज आपको मिलेगा कंट्रोल सेंटर के अंदर। तो फाइनली ये वाली जो डिजाइन है वो यहाँ पर कंफर्म हो चुकी है कंट्रोल सेंटर की, जो कि आपको यहाँ पर कुछ इस प्रकार से देखने को मिलती है। अभी हमारा कंट्रोल सेंटर है वो यहाँ पर कुछ इस प्रकार से दिखाई देता है, जो कि पिछले सेवन से एट मंथ से यहाँ पर चलता हुआ आ रहा है और रिसेंटली ओप्पो ने चेंज किया था, लेकिन इसके बाद में एक और नई डिजाइन है वो सामने निकल के आ चुकी है, जो कि आईओएस अपडेट से काफी ज्यादा यहाँ पर इंस्पायर होकर क्रिएट की गई है। ऑलरेडी Xiaomi का जो हाइपर ओएस अपडेट है उन्होंने आईओएस से पहले ये वाली जो डिजाइन है उसको इंस्पायर होके अपने ओएस के अंदर यहाँ पर डाल दिया और अभी जितने भी जो वन प्लस, रियलमी, ओप्पो स्मार्टफोन है उन सभी के अंदर आपको ये वाली डिजाइन मिल जाएगी। ऊपर की तरफ आपको सेम वाईफाई और ब्लूटूथ के दो बड़े टॉगल्स नजर आ जाएंगे कुछ इस प्रकार से। और जो ये वाली ब्राइटनेस स्लाइडर और जो वॉल्यूम स्लाइडर है ना, इनकी शेप है वो भी चेंज कर दी गई है। ये जो शेप है वो काफी लंबी दिखाई देती है, लेकिन ये आप लोग देख सकते हो काफी पिल टाइप शेप की जो डिजाइन है वो आपको मिल जाएगी। बाकी आपको राउंडेड सभी कॉर्नर्स हैं वो यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। तो कैसा लगा आपको ये वाला कंट्रोल सेंटर वो आप लोग हमें बता सकते हो कमेंट सेक्शन के अंदर। और सेम पहले वाले अपडेट की तरह होगा, आपको जो नोटिफिकेशन है वो यहाँ पर नीचे की तरफ दिखाई देंगे। तो जैसे ये अपडेट आएगा उसके बाद में ये सभी जो फीचर है ना वो हमें यहाँ पर कंफर्मली पता लग जाएंगे। बाकी मैंने आपको जैसा कि बताया कि ये वाला अपडेट है वो आपको इंडिया और चाइना में सबसे पहले Oppo Find X8 की सीरीज है उसके अंदर मिलेगा और वन प्लस ट्वेल्व का जो स्मार्टफोन है ना उसके लिए आपको ये वाला अपडेट है वो सबसे पहले मिलेगा। तो स्टेज पे ColorOS 15 और oxygen OS 15 का जो कंट्रोल सेंटर है ना उसकी इमेज है वो भी यहाँ पर प्रेजेंट की गई है, जो कि आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हो। और ऑफिशियली यहाँ पर यह यहाँ पर वीडियो है जो कि स्टेज से रिकॉर्ड की गई है और इसके अंदर आप लोग देख सकते हो यही वाला आपको नया वाला कंट्रोल सेंटर है वो देखने को मिल जाता है। साथ ही में जो आइकन्स की डिजाइन है वो भी आपको यहाँ पर चेंज देखने को मिलेगी गाइस, जो कि आपको यहाँ पर कुछ इस प्रकार से देखने को मिलेगी। तो अभी वाले आइकन से आप लोग इनको कंपेयर करोगे ना तो काफी एक बड़ा चेंज लोग हैं वो आपको यहाँ पर नजर आ जाएगा। मैं अपने फोन के अंदर ऑलरेडी ColorOS 15 के सभी आइकन्स है ना उनको यहाँ पर यूज कर पा रहा हूँ, जो कि आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हो। आप लोगों को अगर ये वाले आइकन्स अपने फोन के अंदर यूज करने तो मैंने वीडियो ऑलरेडी बता बना दी है कि कैसे आप लोग ये सभी आइकन्स हैं वो अपने फोन के अंदर यूज कर पाएंगे। इसकी जो वीडियो की लिंक है वो आपको ऊपर आई बटन पे मिल जाएगी। सो कंप्लीट यहाँ पर वीडियो को वॉच कर लेना। तो ये तो बात हो गई आइकन्स की, बाकी जो ऐप ओपनिंग क्लोजिंग एनिमेशन है वो आप लोग यहाँ पर इस स्क्रीन पे भी यहाँ पर देख सकते हो। अब हम लोग बात करते हैं कुछ और मेन फीचर्स के बारे में, जो कि मैंने आपके साथ में ऑलरेडी शेयर कर दिया है टेलीग्राम चैनल के अंदर। और इन्होंने यहाँ पर ये वाला जो चार्ट है ना वो भी यहाँ पर शेयर किया है, जिसको मैंने यहाँ पर ट्रांसलेट किया है। तो वीडियो को पॉज करके आप लोग इस वाले चार्ट को रीड कर सकते हो और इसके अंदर आपको काफी सारे नए फीचर्स है ना वो भी यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। सो ये रहे कंप्लीट फीचर जो कि आपको ColorOS 15 update के अंदर मिलेंगे। और जो शेड्यूल है ना वो भी मैंने आपके साथ में शेयर कर दिया है, वो भी मैं आपको अब यहाँ पर शो करा देता हूं। तो ये है हमारा Sahej sain.
ट्विटर अकाउंट, इसके अंदर मैंने आपके साथ में ये वाली जो इन्फॉर्मेशन है वो शेयर कर दी है ColorOS 15 update की रिगार्डिंग। तो गाइस इसके अंदर ओप्पो ने ऑफिशियली ये जो चीज़ है ना वो यहाँ पर अनाउंस करी है कि आपको कौन कौन से स्मार्टफोन के अंदर अपडेट है वो यहाँ पर पहले देखने को मिलेगा। तो ये क्योंकि यहाँ पर चाइनीज लैंग्वेज के अंदर काफ़ी सारे स्मार्टफोन का नेम है वो मेंशन किया गया है, तो मैं आपको ये जो चीज़ है ना वो यहाँ पर ट्रांसलेट करके दिखा देता हूँ। तो ये मैंने यहाँ पर ट्रांसलेट कर लिया है और इसके अंदर आप लोग देख सकते हो ओप्पो के आपको इतने सारे स्मार्टफोन मिलते हैं। Oppo Find N three collector edition, Oppo Find N three, Oppo Find N three flip, Oppo Find X seven ultra, Oppo Find X seven. अब आप लोग सोच रहे होंगे कि इंडियन स्मार्टफोन का तो आपको इसके अंदर पॉपुलर एक ही स्मार्टफोन का नेम है वो नहीं मिलता है, तो इसके पीछे रीजन ये है कि ये जो शेड्यूल है ना वो यहाँ पर चाइना से सामने निकल के आया है, इंडिया का एक अलग शेड्यूल आएगा और उसके अंदर आपको मेनली जितने भी जो ओप्पो के स्मार्टफोन है वो मिलेंगे, जैसे कि ओप्पो रेनो 12 की सीरीज, ओप्पो रेनो 11 की सीरीज और जो एफ सीरीज के लेटेस्ट स्मार्टफोन है उनके भी आपको नेम देखने को मिल जाएंगे। और इनकी जो टाइमलाइन है ना वो यहाँ पर है अक्टूबर 12 से लेके अक्टूबर 14 तक। और इंडिया में ये जो सेम अपडेट है ना वो आपको इन सभी स्मार्टफोन के लिए मिल जाएगा 20 अक्टूबर से पहले पहले। आप लोगों को गाइस ये जानना है कि आपके स्मार्टफोन के लिए अपडेट मिलेगा या फिर नहीं, तो लिस्ट में आपको यहाँ पर अभी शो करा देता हूँ। इसके अंदर आपको ओप्पो एक्स की जो सीरीज है वो मिल जाती है, जिसके अंदर आपको फाइंड के काफी सारे स्मार्टफोन है वो यहाँ पर दिखाई दे जाएंगे। बाकी ओप्पो की जो एन सीरीज है वो आपको यहाँ पे दिखाई दे जाएगी। ओप्पो की जो रेनो सीरीज है उसके आपको काफी सारे स्मार्टफोन मिल जाएंगे, जैसे कि रेनो की 12 सीरीज, 11 सीरीज, 10 सीरीज और 9 सीरीज। बाकी हम लोग बात करें ओप्पो की के सीरीज, तो ये आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हो, और ओप्पो की एफ सीरीज है उसके भी आपको नेम मिल जाते हैं और ए सीरीज के भी स्मार्टफोन के नेम मिल जाते हैं। तो ये वैसे कोई ऑफिशियल लिस्ट नहीं है, इसके अंदर आपको कुछ ऐसे स्मार्टफोन मिलते हैं जिनके लिए अपडेट है वो 100% श्योर नहीं है, जैसे कि ओप्पो रेनो 8T की सीरीज। तो इसके लिए आप लोग एक बार चेकआउट कर लेना या फिर कमेंट में बता देना, मैं आपको बता दूंगा कि आपके स्मार्टफोन के लिए अपडेट आपको मिलेगा या फिर नहीं। तो कैसी लगी आपको ये वीडियो और ये वाली न्यूज़ बता सकते हो आप लोग हमें। बाकी आप लोग ओप्पो का स्मार्टफोन यूज करते हो तो ओप्पो का टेलीग्राम चैनल है उसको ज्वाइन कर लेना, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिखाई दे जाएगी, और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। अच्छी लगी वीडियो लाइक कर सकते हो। मैं मिलता हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।